तो यार देखो बंदे अभी इजीली क्लास कोड में 900 स्टार तक लगा रहे हैं ये 5 टिप्स को यूज करके जो कि आगे इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इन 5 टिप्स को इंप्लिमेंट करके अगर आप भी गेम खिलते हो ना 10 में से कम से कम 8-9 गेम आप आराम से जीज जाओगे देखो क्लास कोड थोड़ा सा बैटल लोया जैनी फुल मैप गेम से हाड इसलिए है क्लास कोड में आप एक ही एनिमी के टीम के साथ बार बार खिलते हो कम से कम चार बार तो खिलना ही पड़ता है इससे सामने वाला एनिमी आराम से पता लगा लेता है आपका गेम खिलने का style कैसा है आप कैसे रस करते हो मतलब कुल मिला के गेम में आपका strategy कैसा है class code में सामने वाले टीम को पता लग जाता है तो इसलिए class code में हर बार जीतना थोड़ा सा मुस्किल होता है as compared to full map बड़े 5 tips को अगर आप गेम में सही से लगा पाते हो दिन आपको गेम में बुया करने से कोई भी नहीं रोक सकता आप लोग आप फटा फट से वीडियो को एक लाइक कर दो चैनल में अगर ने हो दिन चैनल को सब्सक्राइब कर लो आज का वीडियो का लाइक एम रखते हैं 10K so without wasting any more time let's get started so start करते हमारा number 5 tips से जो की है proper squad मैं यहां पर यह नहीं बोल ला हूँ कि अपने चार दोस्त को बुला लो और उनके साथ खेलो इसको squad नहीं बोलते हैं देखो अभी IPL चल रहा है आपको बदा होगा by the way आपका favorite team कौन सी है comment करो मेरा तो CSK है हाँ मैं क्या बोल ला था क्रिकेट team में अपने देखा होगा हर एक player का कुछ ना कुछ role होता है जैसे कि सब भी बंदे batting नहीं करते हैं batting जितना important है bowling भी उतना ही important है वैसे fielding and keeping भी जरूरी है और इसी skill combination को एक team या फिर squad बोलते हैं वैसा हमारा game भी है अगर आप चार तकड़े रसर player को लेकर game खेलते हो तो भी आप game हार सकते हो मतलब समझे सर्फ विराट को ली game को जिता नहीं सकता क्योंके विराट सर बैटिंग दो कर सकते हैं बोलिंग नहीं तो यहां पर proper squad का मतलब है आप जो चार बंदे लेकर game खेलोगे उनमें से एक बंदे को sniper चलाना अच्छे से आनी चाहिए और एक बंदे को grenade करना अच्छे से आनी चाहिए और बाकी जो दो बंदे हैं उनको सही time पर rush करना भी आनी चाहिए और एसे अगर आप एक team बना लेते हो और उनके साथ ही game खिलते हो तो आपका game win करने का chance 100% बढ़ जाता है आगे बढ़ते हमारा number 4 tip के तरफ जो की है characters आपको पता होगा characters गेम में कितना important है और यहां पर आपको ध्यान रखना है आप और आपके teammate ऐसे characters लगा के game खिलो जो characters class code में आपको ज़्यादा दे और यहां पर आपको ध्यान में रखना है और अपने दोस्तों से बोलना है जिसका role जैसा है उसी हिसाफ से characters अपने पास रखो मतलब जो बंदा sniper चलाएगा वो sniper वाली characters अपने combination में लगाएगा ना कि grenade वाला combination समझे एसा ही जो बंदा rush करेगा वो rush वाली combination यूज़ करेगा और गेम स्टार्ट करने से पहले आपको थोड़ा अपना team से पूछ लेना है अरे तुम grenade करोगे ना हलवारो तो लगा कर आये हो ना अरे बंटी तुम sniper चलाओगे ना रफायल और जोटा character लाए हो या फिर नहीं जाओ फड़ा फड़ से लेकर आओ और लास्ट में सबसे important आपको ऐसे characters यूज़ करना है जो कि आपका काम में तो आएगा साथ-साथ आपके team का भी काम में आए नहीं समझे ना अरे यही तो secret है देखो suppose तुम आलो character यूज़ कर रहे हो वो आपको भी HP देगा अगर आपका दोस्त का HP भी low है उसको भी वो HP देगा आप अगर दिमित्री character लेते हो तो वो आपको HP देगा और उसका skills से आप automatic revive हो सकते हो और आपके साथ-साथ आपका teammate भी उसका फाइदा ले सकते हैं वो भी automatic revive हो सकते हैं इसे बहुत सारे character से हैं जो कि team में अगर एक बंदा लेता है तो वो पूरा team के लिए काम में आएगा like K character हो गया, Moko character हो गया, Justin Bieber character हो गया और भी है तो गया आगे बढ़ते हमारा number 3 tip के दरफ जो कि है pet देखो ये चीज साइद आपको कोई बताया होगा जो कि आज मैं आपको बताने वाला हमारे free fire में pet एक बहुत बड़ा हतियार है और उसको सही से use करना बहुत कम बंदे को प पेट यूज करना है जो कि आपने जो character लगाया है उसका काम में आये, नहीं समझे न, suppose आपने grenade करने के लिए अलवारो character लिया है जो कि grenade का damage को बढ़ा देता है, तो यहाँ पर आपको पेट लेना है बिस्टॉन जिसका काम में grenade को बहुत दूर तक फेकना, यहाँ बरे दोन लगा कर खेल लेगो, तो उसके साथ यह हूट पेट ज्यादा फाइदा देगा, आप इसके मदद से ज्यादा दूर तक स्कैन कर पाऊगे और ज्यादा टाइम तक स्कैन कर पाऊगे, नहीं तो अगर आपके पास ज्यादा पेट नहीं है, इन कोई न, आपके पास जो भी best पेट है, उसका यूज करो, something is better than nothing, ओके next परते हमारा number two tip के तरफ जो कि है loadout, देखो पिछले कुछ update के बाद loadout काफी ज्यादा advance हो चुका है, इतने सारे loadout में से आपको class code के लिए क्या लेना चाहिए, देखो यहाँ पर मैं आपको straight forward दो loadout recommend करूंगा, पहला loadout आप ले स सकते हो, secret clue, इस loadout को लेने से class code में आपके लिए एक अलग secret बजार खुल जाएगा, जिसमें से आप यह restore EP ले सकते हो, quick EP conversion ले सकते हो, जो कि आपका EP को जल्दी जल्दी HP करके आपको देगा, और यहाँ से आप speed boost भी ले सकते हो, जिससे कुछ time के लिए आपका और आपका teammate का speed बढ़ जाएगा, और यह सब अगर आप लेते हो, यह आपको मिलने के साथ साथ आपके teammates को भी मिलेगा, और लास्ट में आप यहाँ से एक extra med kit भी ले सकते हो, enemy के पास 2 med kit होगा, बट आपके पास 3 होगा, और इसी चीज़ को लेकर यूज करके बंदे अभी काफी fast rank boost कर रहे हैं, और इसको अगर आपको नहीं लेना है, यहाँ पर आपको लेना है bonfire, जो कि जादा दर टाइम आपका नहीं तो आपका teammate का काम में आ जाएगा, होगे आगे बढ़ते हमारा number one tip के तरफ जो की है landing location, अभी आप लोग यह बोलोगे सकती भाई पागल हो गया, class code में थोड़ी ना हम लोग landing करते हैं, अरे रुको जरा, यही तो secret है, अगर आपको class code का सारा match को जीतना है, तो उसके लिए आपको जहाँ पर class code का zone बनता है, उस place के बारे में चपा चपा पता होनी चाहिए, कहां से बंदा मार सकता है, कहां पर छुप सकता है, और आप कहां से cover ले सकते हो, तो सारा कुछ आपको सही से पता होनी चाहिए, बट वो सारा चीज तब भी possible हो पाएगा, जब भी आप सारा दिन class code बेटके खेलोगे और कोई game खेलोगे ही नहीं, बट ऐसा तो हम में से बहुत सारे बंदे कर ही नहीं पाएंगे, इसलिए उसका एक trick है मेरे प पाऊगे, और class code खेलने के टाइम आपको उसी चीज का जादा फाइदा मिलेगा, तो यार यह थे वो 5 tips जिनका यूज करने से आप easily class code का हर एक match जीत पाऊगे, या फिर आप ये lab 12 वीडियो को देख सकते हो, उसमें मैंने आपको फुल में आपके 10 ऐसे tips बताया है जो कि आ पता होनी चाहिए, नहीं तो आपे राइट वाली वीडियो को देख सकते हो, जिसमें आपको पता लग जाएगा class code में gun combination क्या यूज करके खेलना चाहिए